जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Agnipath scheme पर controversy कम होने का नाम नहीं ले रही है और एक के बाद एक बयान और आर्टिकल्स के माध्यम से इसको एक नई आग दी जा रही है। और अब ये controversy तब उत्पन्न हुई है जब भारतीय नौसेना के फॉर्मर एडमिरल करमबीर सिंह का एक आर्टिकल अब वायरल हो गया है, जिसमें इन्होंने Agnipath के बारे में कुछ बयान दिए हैं। तो चलिए जानते हैं कि इनके द्वारा Agnipath योजना पर क्या कहा गया है, जिसको भारत की विपक्षी पार्टियां जो हैं लेकर काफी हंगामा कर रही हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Agnipath योजना 2022 में आई थी और इस योजना का पूरे भारत में युवाओं के द्वारा काफी विरोध किया गया था। साथ ही साथ इस बार की जो 18वीं लोकसभा है उसमें भी इसके मुद्दे आपके उठाए जा रहे हैं। और अभी हाल ही में न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल छपता है जिसमें ex navy chief admiral Karambir Singh अपने तरफ से जो है इंटरव्यू देते हैं और वो कहते हैं कि इस Agnipath योजना ने Combat Effectiveness को degrade किया है, यानी कि ये जो 4 साल की योजना है उससे हमारे Armed Forces का मोराल काफी डाउन होता है और हमारे सोल्जर्स सही तरीके से ट्रेनिंग आपके नहीं ले पाते, जिससे कि Combat Effectiveness degrade हो जाएगी। इनके द्वारा दिए गए बयान में कहा गया है कि the only motivation driving the Agnipath scheme is reducing the pension. तो देखिए, इससे पहले तो पेंशन आपकी दी जाती थी। पहले जो हमारे जवान रहते थे 15 साल 20 साल 15 साल की जो नौकरी कर लेता था और अगर वीआरएस भी लेता है वॉलंटियर रिटायरमेंट सर्विस, तो उसको पेंशन मिला करती थी। और यही सबसे बड़ा एक मोटिवेशन का कारण होता था कि हम सेना में जाएंगे, 15-20 साल नौकरी करेंगे, पेंशन मिलेगी, उसके बाद हम दूसरा कार्य करेंगे। लेकिन भारत सरकार के द्वारा अमेरिका यूके में जो चलाई जा रही स्कीम्स हैं उसको कॉपी करके Agnipath योजना लाई गई, जिसमें 4 साल का प्रावधान किया गया और पेंशन्स को पूरी तरीके से हटा दिया गया। तो उसी पर इन्होंने कहा कि the only motivation driving the Agnipath is reducing the pension bill. The fact that this scheme will degrade combat effectiveness is known to all who understand national security. तो इनके द्वारा जो है अपने इस बयान में बात कही गई है। आर्टिकल में भी आपका छपा हुआ है जिसको मैंने अभी आपको दिखाया, और उसी आर्टिकल को सभी जो लीडर्स हैं वो भी अपने तरफ से ट्वीट कर रहे हैं। Admiral Singh comments are significant because he was among the key figures involved in discussions on Agnipath proposal and retired from the top job in November 21, months before the National Democratic Alliance government announced the scheme in June 2022. तो नवंबर 2021 में रिटायर हो गए थे।
उसके कुछ ही महीने बाद जो है ये स्कीम आ गई थी। यानी कि ये स्वाभाविक सी बात है कि जब उसकी डिस्कशंस हो रही थी तो ये भी उसमें आपके सम्मिलित थे। अब इनकी राय कितने स्तर पर ली गई थी, नहीं ली गई थी, जब ये उस समय नेवी के चीफ थे तो इन्होंने आ, किस प्रकार से विरोध किया होगा, ये बात तो बिल्कुल नहीं आई। अभी जब ये रिटायर हो गए तब ये जो है एक इंटरव्यू में इन्होंने अपनी बात कही है। वैसे जब इन ये ऑफिसर थे तभी इसका पुरजोर विरोध करना था, अगर इनको ऐसा लगता है कि ये योजना सही नहीं है। Agniveer योजना में बहुत सारी खामियां हैं, बहुत सारी अच्छाइयां हैं, लोगों के अलग अलग उस पर मत हैं। अब इसमें सबसे बड़ी चीज जो इसका सेटबैक देखा जाता है वो है 25% को सेना रिटेन करेगी रेगुलर सर्विस में, बाकी 75% को हटा देगी। अब क्वेश्चन यही उठता है कि अगर आपको हटाना ही था तो आपने लिया क्यों और चार साल के लिए लिया क्यों? तो सरकार में अभी जब लोकसभा में Rahul Gandhi जी के द्वारा ये मुद्दा उठाया गया तो Rajnath Singh जी के द्वारा इस पर अपने तरफ से बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि देखिए ये योजनाएं अमेरिका, यूके जैसे देशों में चल रही हैं और भारत में भी अच्छी चलेंगी। तो अमेरिका अगर आप यूके को देखोगे तो वहाँ का पूरा एटमॉस्फेयर, ज्योग्राफी अलग रहता है, जबकि भारत का बिल्कुल अलग रहता है। भारत में मॉडर्नाइजेशन बिल्कुल हो रहा है, जैसे कि थिएटर कमांड्स के तीन बेसिस आपके आइडेंटिफाई कर लिए गए हैं, जिसमें लखनऊ, जयपुर और तिरुवनंतपुरम शामिल है। लेकिन क्या चार साल की सर्विस हमारे सैनिकों के लिए उचित रहेगी? ये भी एक सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह आपका बना हुआ है। अब इसी में ये पहले हमारे कोई जनरल नहीं है जिन्होंने ये आवाज़ उठाई है। इससे पहले मनोज मुकुंद नरवणे जो कि Indian Army के चीफ थे, ये भी 2022 में आपके रिटायर हुए थे और इनके समय यही योजना का बात आपका चल रहा था। तो इन्होंने अभी रिटायर के बाद एक बुक लिखी थी जिसका नाम था four stars of destiny, four stars of destiny. इस बुक को जो है सरकार ने अभी तक पब्लिश होने नहीं दिया हुआ है और इसके जितने भी प्री ऑर्डर्स किए जा रहे थे उसको अमेजॉन के द्वारा कैंसिल कर दिया गया है। तो एक साल लगभग होने को है इस बुक को आपके लॉन्च होने में, लेकिन अब ये लॉन्च नहीं हो पाई है। सरकार ने इसको रिव्यू के लिए रख लिया है और उनका कहना है कि देखिए इसमें बहुत सारी कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन हो सकती हैं जो कि देश की सिक्योरिटी के लिए वो हो, लेकिन अगर मान लीजिए ऐसी इंफॉर्मेशन है तो उनको हटा देते, उसके बाद बुक को लॉन्च करते। तो सरकार का कहीं ना कहीं डर ये भी है कि इसको पॉलिटिकल आउटरीच फिर से Agnipath योजना को मिल पा जाएगा। अभी Rahul Gandhi जी के द्वारा ये क्वेश्चन उठाया गया कि Agniveer के एक जवान, शहीद जवान अजय कुमार थे, उनके फैमिली को कंपनसेशन सही तरीके से नहीं मिल पाया। उस पर Indian Army ने अपने तरफ से क्लेरिफाई दिया और कहा कि उनके फैमिली को ऑलरेडी हमने 98.39 लाख रुपीस जो है पेंशन के तौर पर दे चुके हैं, बाकी के 67 लाख रुपीस हम देंगे, यानी कि टोटल 1.65 करोड़ रुपीस भारतीय थल सेना हमारे Agniveer जो शहीद होते हैं उनको देती है।
अगर हम Agnipath scheme में भारत सरकार के द्वारा कुछ एडवांटेजेस को देखें तो देखिए कंपोजिट मंथली पैकेज अगर कोई पहले साल जा रहा है तो उसको तीस हजार रुपये मिलेगा और जब वो अपने चौथे साल में रहेगा तो उसको चालीस हजार रुपये पर मंथ आपका मिलेगा। अलाउंसेस उसमें risk, hardship, ration, dress, travel allowance, ये सभी एप्लीकेबल आपके किए गए हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि death compensation, non contributory life insurance cover 48 lakh रुपए, additional ex gratia 44 lakh rupees for death attribute to service, pay for unserved portion up to 4 years including Sevanidhi, disability के लिए आपका इसमें पैसा आपका रखा गया है। तो सरकार ने कई जो है उसमें वो चीज़ें रखी, लेकिन युवाओं का यही कहना है कि देखिए 4 साल काफ़ी कम होते हैं, इसको बढ़ाया जाना चाहिए। तो अभी आ, केंद्र सरकार आप सभी जान रहे हो इस बार बहुमत उन्होंने नहीं प्राप्त किया है और नीतीश जी की सरकार जो पार्टी है जेडीयू, उन्होंने कहा है कि हमने कहा है सरकार को इसको जो है फिर से आप एक बार रिव्यू करिए, इस स्कीम को रिव्यू करिए। तो देखते हैं कि किस प्रकार से Agniveer योजना का फ्यूचर रहेगा और इसको देश के भलाई के लिए और भी हम इसको मॉडर्नाइज मतलब और भी इसको बेहतर कर सकते हैं, जिससे कि हमारे युवा भी खुश रहें और हमारे Indian Armed Forces की नीड भी फुलफिल होती रहे। अगर आपके भी कोई सुझाव हैं तो ज़रूर आप सभी कमेंट बॉक्स में दीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर कर दीजिए। These are the courses running with SSBCrackExams, जिसमें NDA, CDS, MNS, SSB interview सभी शामिल हैं। हमारे कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए वॉरियर 10 कोड का यूज़ कर लीजिएगा, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिल जाए। जय हिंद।
अगर आप एक Defence एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।